नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, Purnia के सांसद pappu yadav से जुड़ी हुई बड़ी खबर निकल कर के सामने आ रही है, जहां उनकी माताजी की तबीयत खराब हो गई है, जिसके बाद मैक्स अस्पताल में उन्हें उचित इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। जी हां, बता दें कि तस्वीरें निकल कर के सामने आई है। इन तस्वीरों को pappu yadav ने खुद ही अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए शेयर किया है। इन तस्वीरों में देखा जा सकता है कि pappu yadav की माताजी मैक्स अस्पताल में भर्ती हैं और इस दौरान pappu yadav भी मौजूद हैं। इसके साथ ही साथ तस्वीरों में ये भी जा, देखा जा सकता है कि किस तरह से pappu yadav अपनी मां की स्वास्थ्य को लेकर के चिंतित है। बता दें कि इन तस्वीरों को शेयर करते हुए pappu yadav ने एक इमोशनल पोस्ट भी लिखा। उस पोस्ट को आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसमें pappu yadav ने अपनी माताजी की स्वास्थ्य को लेकर के पूरी जानकारी दी और जानकारी देते हुए उन्होंने लिखा कि मेरी मां बीमार है और उन्हें बेहतर इलाज के लिए पूर्णिया मैक्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आज पूर्णिया जिला कार्यक्रम क्रियान्वयन समिति की बैठक में शामिल होने के बाद मैं तुरंत अस्पताल आया और उनकी स्वास्थ्य स्थिति के बारे में जानकारी ली। पिताजी के परलोक गमन के बाद हमारे परिवार के लिए समय कठिन है। आगे pappu yadav ने यह भी लिखा कि बस एक मां ही तो है, इसके बाद किसके सहारे जिएंगे। भगवान ने पहले ही बहुत कुछ ले लिया है, अब मां को खोने की हिम्मत नहीं है। इसके साथ ही pappu yadav ने आगे ये भी लिखा कि ईश्वर से कामना है कि कभी मेरी मां को दूर नहीं करना। आप सभी से निवेदन है कि मेरी मां के बेहतर इलाज के लिए प्रार्थना करें। तो ये देखा जा सकता है कि pappu yadav अपनी माताजी के लिए कितना ज्यादा चिंतित हो रखे हैं। और लगातार बता दें कि pappu yadav पिछले दिनों से पूर्णिया में ही जमे हुए हैं और अपनी जनता के बीच ही दिख रहे हैं, लेकिन अब जब उनके माताजी की तबीयत खराब होने की खबर सामने आई है तो देखा जा सकता है कि अस्पताल में ही pappu yadav डटे हुए हैं। वहीं पिछले दिनों की गतिविधियों पर अगर नजर डालें तो pappu yadav के पिताजी का निधन हो गया था, जिसके बाद pappu yadav ने उनका फोटो शेयर करते हुए लिखा था कि मेरी दुनिया उजड़ गई। किस तरह से pappu yadav टूट चुके थे, तस्वीरों के माध्यम से उन्होंने शेयर किया था। इसके बाद अब जब उनकी माताजी की तबीयत खराब है तो इन तस्वीरों को भी pappu yadav ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए शेयर किया है। तो इस बीच हम आपको ये भी जानकारी दे दें कि pappu yadav पिछले दिनों मुंबई पहुंचे थे, जहां उन्होंने कई लोगों से मुलाकात की।
इसके अलावे उन्होंने बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान से भी मुलाकात की थी और उन्हें सहानुभूति देते हुए भी pappu yadav दिखे। तो वहीं मुंबई दौरे के बाद जैसे ही वे Purnia पहुंचे हैं तो Purnia आने के बाद उन्होंने एक बैठक किया, जिसके बाद उन्हें उनकी माताजी की तबीयत खराब होने के बारे में जानकारी मिली, जिसके बाद से वे लगातार हॉस्पिटल में ही डटे हुए हैं। तो ऐसे में देखना होगा कि आखिर कब तक pappu yadav के माताजी की तबीयत में सुधार हो पाती है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।